हलो फ्रेंज, वेलकम टू आज आज एमेदिकल एडुकेशन आज आजका हमारा टॉपिक है एंडोक्राइन सिस्टम तो चलिए स्टड़ी करते हैं एंडोक्राइन सिस्टम इंडोक्राइन सिस्टम Constance of Glands इंडोक्राइन सिस्टम ग्लैंड से बना हुआ है है तो इसलिए सबसे पहले पढ़ेगे कि च्राइप क्या होता है बेसिकली को ऐसे करते हैं क्योंकि यह कुछ सिक्रीट करते हैं तो ग्लाइन पूरी बॉडी में प्रेजंट होते हैं मारी फुल बॉडी में सो GEORGE वह सकते हैं क्योंकि यह सीपरिट करते हैं दर प्रदिब्यूजग केमक बन्स चाहते हैं वीदेगन सबस्टांसेश और जो हिस्परिट बन्स करते हैं केमिकल सबस्टांसेश सो Bets वीऩ उसकते हैं हॉर्मॉन्स अग्याइंज वी जूचे सिकरीशिंस द gracious बोडंच में सब् तो उसका मतलब हुआ डक्टलेस कि कुछ भी आगे मैंने पाइप या कुछ भी अटैश नहीं किया अब एक्जोक्राइंग्लेंड्स के होते हैं यह डक्ट के थ्रू अपनी सिक्रीशन को छोड़ते हैं अब उसी टैप के आगे अगर मैं एक पाइप लगा गूँ वह जो पान आगे पाइप के थ्रू यह नहीं छोड़ते हैं इसले हम एंको बहते हैं डक्लेस ग्लैंड्स अपने ब्लड स्पी में अपने हम वंश्रों सो सिक्रीट करते हैं जो ऑग्जोक्राइंड्स ग्लैंड्स अपने सब्स्चांस इसको चोड़ने के लिए कोई आप्एपेसेज य आगती है, so endocrine land secret hormones, मैंने पहले भी बिताएं कि endocrine land hormone secret करती है and hormones का another name है chemical messengers that act on the target tissue and organs where they influence cell growth and metabolism, so ये endocrine lands क्या करती है, hormones को secret करती है, अब जो target tissue है, target tissue या cell का वो मतलब है जहां पर कोई action perform होना है, so ये hormones directly उस target tissue पर जाकर target करेंगे और उसके साथ bind हो जाएंगे, जहांपर वो cell growth और metabolism को influence करती है, जैसे कि cell की growth करना या कोई भी action को वहाँ जाकर ये perform करती है, अब ये जैसे एक diagram के दूम मैंने शो किया है, ये है target cell, अब target cell के उपर receptors present होती है, जो इन hormones को receive करते हैं, अब ये hormones endocrine gland से सिक्रीट कर दिया, so जहांपर target cell जहांपर जरूरत है इस hormone की, वहाँ ये hormone जाकर receptor के उपर bind हो जाएगा, और अब ये hormone महाँ पर cell growth और metabolism को influence करेगा, so ये hormones क्या होते हैं, in response to specific stimulus, सबसे पहले cell से इनको कोई stimulus मिलता है, तब ये release होते हैं, arrive at target tissue, target tissue पर पहुंच जाते हैं, arrive हो जाते हैं, bind to specific receptor, receptor के साथ bind हो जाते हैं, and then वहाँ पर अपना action perform करते हैं, अब जब तक ये action complete नहीं हो जाता, तब तक ये hormones का release होता रहता है, उसको बोत ये positive feedback mechanism, अब जैसे ही action खतम हो गया, तो action reverse हो जाता है, उसको बोत ये negative feedback mechanism, now, hormone का release होना, और hormone का बंद होना, यानि stop होना, दो तरह से होता है, दो mechanism होते हैं, एक होता है positive feedback mechanism and एक होता है negative feedback mechanism, तो इसको पढ़ेंगे, so first है positive feedback mechanism, so positive नाम से ही पता जुड़ा है, जब तक action complete नहीं होता, तब तक hormone का release होता रहेगा, so amplification of stimulus, जैसे ही target cell से stimulus निकलता है, जो की stimulate करता है hormone के release को, so वो increase है, increasing release of hormone, उस stimulus से hormone का release increase हो जाता है, ताकि वो target cell पर जाकर action perform कर सके, until a particle process is completed, so जब तक एक particular process complete नहीं होता, तब तक hormone release होता रहता है, और target cell पर जाकर action perform करता रहता है, इसका एक example है labor, labor के दोरान, oxytocin का release तब तक होता रहता है, जब तक baby बाहर डिलीवर नहीं हो जाता है, जब तक labor, labor complete नहीं हो जाती, अब negative feedback mechanism क्या होता है, इसके बाद क्या होता है, after the completion of process, जब process complete हो गया, action perform कर दिया है hormone ने, तब action reverse, तब जो action है वो reverse हो जाता है, जो stimulus है, वो inhibit या slow हो जाता है, slow होगया stimulus and कम हो गया और बंध हो गया, उसके बाद क्या होता है, कि जो hormone का secretion है वो बंद हो जाता है इसको बोलते है negative feedback mechanism कि process के complete होने के बाद hormone का secretion बंद या slow हो जाता है उसको बोलते है negative feedback mechanism So, ऐसा क्यों होता है? It concerned with homeostasis तो हमारी body ही एक homeostasis का level maintain करके रखती है body में एक balance maintain करके रखती है बहुत जादा secretion के बाद hormone के बहुत जादा secretion हमेशा ना बनी रहे इसलिए negative feedback mechanism हमारी body में present है So, दोनों ही mechanism चलते हैं positive feedback mechanism and negative feedback mechanism simultaneously Now, different endocrine glands in the body हमारी body में अलगलग regions पर कौन-कौन सी endocrine glands पाई जाती है I hope यह diagram आपको समझ आ जाएगा So, सबसे first है pineal gland So, pineal gland या pineal gland बहुत ही small size की होती है यह third ventricle जो brain में present होता है वहाँ पर उसकी roof में present होती है So, very small in size Then, pituitary gland So, pituitary gland बहुत important है इसको master gland भी का जाता है यह hypofaisal foca accretion होता है Sphenoid bone का वहाँ पर present होती है Below the hypothalamus So, इसको pituitary gland को master gland भी बहुला जाता है इसके दो lobs होते है Mainly anterior pituitary और posterior pituitary बीच में एक intermediate lobe भी present होता है इसको master gland इसलिए बहुते हैं Parathyroid and thyroid gland So, thyroid gland के भी two lobs है And इसकी back side पर thyroid gland के पीछे Four parathyroid glands present होती है Then, chest region में thymus gland So, जो media stenum एक region होता है जिसमें heart present होता है So, media stenum जो space है उसके back side में present होती है thymus gland Then, left adrenal gland Adrenal glands हमारे kidneys के उपर present होती है So, two adrenal gland है Her kidney left के उपर left adrenal gland present होती है And right kidney के उपर right adrenal gland present होती है Then, pancreas जो stomach के side में present है pancreas इसमें भी mainly endocrine pancreas इसमें cells present होती है pancreatic islets जो की hormones को release करते है Then, हमारे reproductive regions में आते है Ovaries in females and testes in males So, females में two ovaries होती है ये भी hormone secret करती है And two testes in males So, ये थे different endocrine glands in the body Thank you for watching my video अगर आपको ये video समझाए So, please like, subscribe and share my channel And please do support women empowerment Thank you